नमस्कार, आप देख रहे हैं एवन utrakhand और मैं हूं आपके साथ स्फूर्ति सिंह। और अब खबरें विस्तार से। देहरादून के खलंगा में पेड़ काटन का प्रस्तावित मामला है, जहां पर ये मामला थमने का नाम नहीं ले रहा है। बीजेपी विधायक ने इस मामले में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को पत्र लिखकर खलंगा में पेड़ को काटे जाने का विरोध किया है। बीजेपी विधायक ने उमेश शर्मा ने कहा है कि खलंगा में पेयजल निगम का प्रस्तावित प्रोजेक्ट निरस्त होगा। खलंगा में किसी भी हाल में इस प्रोजेक्ट को नहीं बनने दिया जाएगा। देहरादून में पानी की किल्लत को देखते हुए पेयजल निगम ने खलंगा के करीब सात हेक्टेयर जंगल क्षेत्र में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बनाने का निर्णय लिया है। इसके लिए खलंगा में जंगलों में पेड़ों का चिन्हीकरण किया जा रहा है।
गंगा का जो ये जंगल है, ये रायपुर और उसके आसपास का जितना क्षेत्र है उसकी जीवन लाइफलाइन है। और इस पूरे जंगल से पर्वतीय जितना भी ये क्षेत्र है, नीचे जितने भी हमारे चौदह या पंद्रह ट्यूबवेल जो इसके पानी से उनका रिचार्ज होता है। और अगर यहाँ पर इतने बड़े क्षेत्र में कोई निर्माण करेंगे तो जितने ये स्रोत है पानी के वो सब सूख जाएंगे और इतना बड़ा जो जंगल है पूरा देहरादून भी उससे प्रभावित होगा। मेरा ये सुझाव था कि आपने पहले इसके जब भी जिसने भी यहाँ पर सर्वे करके ये जगह बता दिखाई है या बताई है तो हम लोगों से, जनप्रतिनिधियों से, उनसे बातचीत कर।
चारधाम यात्रा में रिकॉर्ड तोड़ श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। दूसरी ओर कांग्रेस सरकार चारधाम यात्रा में अव्यवस्थाओं का आरोप लगा रही है। अब कांग्रेस यात्रा मार्गों में श्रद्धालु की सेवा के लिए कांग्रेसी कार्यकर्ताओं से कैंप लगाने का आह्वान किया है। पार्टी के प्रदेश महामंत्री नवीन जोशी ने कहा कि प्रदेश में पड़ रही भीषण गर्मी की वजह से यात्रा मार्गों में पेयजल का संकट खड़ा हो गया है। ऐसे में पार्टी ने सभी कमेटियों के जिला अध्यक्षों और कार्यकर्ताओं से आग्रह किया है कि जहां जहां पर यात्रियों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, उन जगह पर स्थानीय प्रशासन के साथ मिलकर राहत और शिविर का आयोजन किया जाए और अपने स्तर पर यात्रियों के लिए भंडारे की व्यवस्था भी की जाए।
चारधाम यात्रा शुरू हो चुकी है। हिंदू धर्म के करोड़ों लोगों की आस्था का प्रतीक है चारधाम यात्रा। उसमें पूरे विश्व से लोग आते हैं और लेकिन जो उनको समस्याओं का सामना आ रहा है, हमारे प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष माननीय करण मेहरा जी ने हमारे जितने भी जिलाध्यक्ष हैं उनको निर्देशित किया है कि जितने भी यात्री आ रहे हैं उनको किसी भी प्रकार की समस्या का कोई सामना ना करना पड़े। अगर भोजन की व्यवस्था करनी है तो भोजन की व्यवस्था कराइए, रहने की व्यवस्था हो गई, स्वास्थ्य की व्यवस्था हो गई, सारी व्यवस्थाएं कांग्रेस के जो हमारे कार्यकर्ता खुद मैदान में उतर चुके हैं। जो सरकार की ओर से जो कमियां रह गई हैं और जो सरकार ने काम नहीं किए हैं तो हमारे कांग्रेस के कार्यकर्ता जाएंगे, उसमें हमारे जिलाध्यक्ष हैं, हमारे ब्लॉक के अध्यक्ष हैं, जो हमारे पार्टी के सीनियर लीडर हैं, वो फील्ड में उतर के लोगों को भोजन भी कराएंगे और उनके रहने खाने की सारी व्यवस्था कांग्रेस की ओर से की गई है, तो इसके लिए हमारे कांग्रेस के सारे नेता तैयार हैं। निश्चित तौर से इसके एक अच्छा रिजल्ट भी आएगा और जो विश्व से जो लोग आ रहे हैं एक मैसेज अच्छा जाएगा। ऐसे तो सरकार को पहले व्यवस्था इसमें करनी चाहिए थी, लेकिन सरकार ने जो व्यवस्था नहीं करी है उसके लिए कांग्रेस।
चारधाम यात्रा में भारी भीड़ के चलते इकतीस मई तक ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन पर रोक लगा दी है। हरिद्वार में डी एम और एस एस पी स्थानीय टूर एंड ट्रेवल कारोबारियों के साथ मीटिंग कर इकतीस मई तक यात्रा के लिए नए यात्रियों को न बुलाने के निर्देश दिए गए हैं। हरिद्वार में पंद्रह मई से ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया गया। इसके बाद हजारों लोग होटल धर्मशाला में रहकर रजिस्ट्रेशन खुलने का इंतजार कर रहे हैं। डी एम का कहना है कि ऐसे साढ़े सत्रह सौ श्रद्धालुओं को चारधाम यात्रा पर भेजा गया है। अन्य और लोगों को चिन्हित करके प्रयास किया जा रहा है। हालांकि काउंटर से फिलहाल नए रजिस्ट्रेशन बंद रहेंगे।
तो डी एम साहब और कप्तान साहब के द्वारा जो है मीटिंग बुलाई गई थी, उसमें ट्रैवल कारोबारियों को सबको बुलाया गया था और उनको जो आदेश ऊपर से हुआ होगा उन्होंने बुला के और क्लियर दो शब्दों में ही कहा कि आपका सुझाव चाहिए। हमने अपना सुझाव रखा। फिर उसके बाद उन्होंने दो शब्द में कह दिया कि तीस तारीख तक कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होगा और आप लोग अपनी कोई भी यात्रा यात्रा की तरफ मत भेजें और जो रजिस्ट्रेशन वगैरह तीस तारीख तक बंद है। आप बैठ के आज राजनीति बनाएंगे ट्रैवल कारोबारी और जो ट्रांसपोर्टर हैं हमारे, कि हम आर टी ओ के पास चाबी जमा करते हैं या कोई हड़ताल करते हैं, क्या करते हैं, क्योंकि अभी इनके पास एक डंडा है कि आचार संहिता लगी हुई है, तुम लोग ये नहीं कर सकते। पर हमारे को आर टी ओ के पास चाबी जमा करने के लिए उसके ऊपर कोई इनका प्रतिबंध नहीं है कि हम जमा नहीं कर सकते।
चारों धामों में बहुत ज़्यादा भीड़ है। जब तक भीड़ कम नहीं होती तब तक हम नई रजिस्ट्रेशन हम करने की स्थिति में नहीं हैं। तो ऐसे लोग जिनका ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन है और जैसे सपोज़ किसी को तेईस तारीख को जाना, चौबीस तारीख को जाना, ऑनलाइन उनका रजिस्ट्रेशन है वो तो जा सकते हैं, लेकिन ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए हम लोगों ने उनसे रिक्वेस्ट की है कि टूर एंड ट्रैवल्स वालों से कि नए लोगों को किसी को भी आप ऐसे न बुलाएं, ताकि यहाँ पे भीड़ भी कम हो, चाहे ऋषिकेश में हो या हरिद्वार में हो, और एक छवि भी।
उधम सिंह नगर के खटीमा में भाजपा झनकट मंडल के अध्यक्ष विमला बिष्ट के नेतृत्व में भाजपा कार्यकर्ताओं ने उपजिलाधिकारी से मुलाकात की। उन्होंने खटीमा नगर पालिका सीमा विस्तार मामले पर चर्चा की और नगर पालिका के अंदर आने वाली पूर्ण और आंशिक ग्राम सभा के साथ वार्डों का मूल स्वरूप यथावत बनाए रखने के बारे में ज्ञापन भी सौंपा। भाजपा कार्यकर्ताओं ने सीमा विस्तार और परिसीमन में उनका पारंपरिक मूल स्वरूप बनाए रखने की मांग की।
पालिका का सीमा विस्तार है और जिन वार्डों का सीमा विस्तार भी होना है उन वार्डों का सीमा विस्तार जो उस वार्ड का पारंपरिक मूल स्वरूप था, माने कि जैसे जब शिव कॉलोनी नगर पालिका क्षेत्र में नहीं थी तो वह नौगा ठगू में थी, उसके बाद वह शिव कॉलोनी वार्ड नंबर सत्रह कहलाया। हमारा कहने का उद्देश्य यह है कि वो जब उसका परिसीमन हो रहा है तो वो नौगा ठगू से ही मिले, वो ना कि भूड़ मोहलिया के साथ उसको जोड़ा जाए, वो अव्यवहारिक होगा। और व्यवहारिक पक्ष जो है उसका कि उसका उसको नौगा ठगू के साथ ही जोड़ना चाहिए। ये हमारा एक विषय था। दूसरा यह था कि जिन वार्डों का अभी सीमा विस्तार होगा तो उनका नामांतरण भी होगा, और जब नामांतरण होगा तो नाम रखने के का आधार संबंधित वार्ड में रहने वाला कोई शहीद का परिवार हो, उस शहीद के नाम पे उस वार्ड का नाम रखा जाए, या फिर जो कोई हमारे से प्रचलित केंद्र हैं, सार्वजनिक स्थान है, मंदिर हैं, ऐसे स्थानों का।
खटीमा पीलीभीत क्षतिग्रस्त मोटर मार्ग के मामले पर उधम सिंह नगर के खटीमा में भाजपा नेता नंदन सिंह खडायत ने भाजपा कार्यकर्ताओं ने उप जिलाधिकारी रविंद्र सिंह बिष्ट से मुलाकात की। उन्होंने खटीमा पीलीभीत क्षतिग्रस्त मोटर मार्ग के निर्माण को लेकर उप जिलाधिकारी रविंद्र सिंह बिष्ट के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन भी सौंपा। इसमें उन्होंने मोटर मार्ग के शीघ्र निर्माण की मांग की है। भाजपा कार्यकर्ताओं ने बताया कि मोटर मार्ग बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है, जिसको लेकर ये मांग की जा रही है।
चौराहे से लेके मजूरा तक की उत्तराखंड की जो सड़क है, इस सड़क पिछले कई महीनों से लगातार गड्ढों से युक्त हो चुकी है। लगातार इसमें लोग परेशान हो रहे हैं। इसको लेकर आज हमने माननीय उपजिलाधिकारी महोदय से इसको ठीक कराने के लिए एक निवेदन पत्र दिया माननीय मुख्यमंत्री के नाम। और हमने पीडब्ल्यूजी पीडब्ल्यूडी में जब इसके लिए संपर्क किया तो उनका कहना है कि ये सड़क जो है एन एच ए आई को ट्रांसफ़र हो चुकी है और इसमें अब जो भी काम होगा इन भविष्य में तो वो एन एच ए आई द्वारा किया जाएगा, क्योंकि अभी पंद्रह से बीस दिन के बाद बरसात शुरू हो जाएगी और वहाँ गड्ढे बड़े बड़े हैं। यदि बरसात से पहले वो गड्ढे नहीं भरे जाएँ तो आम जनता को जो परेशानी हो रही है, परेशानी लगातार बढ़ती जा रही है। तो इसके समाधान के लिए माननीय जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को एक ज्ञापन प्रेषित किया है। यथाशीघ्र इसमें।
पीलीभीत का राष्ट्रीय राजमार्ग है, उसकी कंडीशन थोड़ी अच्छी नहीं है, काफ़ी उसमें गड्ढे हो गए हैं और अभी क्योंकि मानसून काल नज़दीक ही है तो उसमें एक्सीडेंट होने की भी संभावना है। लिहाजा वहाँ के यहाँ के खटीमा के निवासी मेरे पास आए थे और उनकी मांग थी कि इस सड़क को जल्द से जल्द बारिश होने से पहले ठीक कर लिया जाए ताकि दुर्घटना से इसका बचाव किया जा सके। अभी मेरे जैसे जानकारी मेरे को प्राप्त हुई है कि पहले ये रोड पी डब्ल्यू डी के पास थी, लेकिन उनके द्वारा इसको एन एच को हस्तांतरित कर दी गई है। तो संबंधित विभाग से मैं अपेक्षा करूंगा और चाहूँगा कि ये जल्दी से जल्द इस सड़क का पुनर्निर्माण करें।
पौड़ी जिले में यू के डी से गढ़वाल लोकसभा सीट से सांसद प्रत्याशी आशुतोष के नेतृत्व में स्थानीय लोगों ने वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक लोकेश्वर सिंह से एस एस पी कार्यालय में मुलाकात की।
और सड़क पर सफेद पट्टी के बाहर खड़े वाहनों के खिलाफ पुलिस की ओर से की जा रही चालानी कार्रवाई के विरोध किया, जहां पर उन्होंने कहा कि पौड़ी नगर के सर्किट हाउस में कंडोलिया मार्ग और अन्य सड़क मार्गों पर स्थानीय निवासियों को नगरपालिका की ओर से सामुदायिक पार्किंग न बनाए जाने के कारण मजबूरी में अपने वाहन पार्क करने पड़ रहे हैं, जिस पर पुलिस की ओर से खड़े वाहनों को बेवजह हटाने के साथ ही उन पर चालानी कार्रवाई की जा रही है। इससे स्थानीय निवासी और शहर में बाहर से आने वाले लोगों का उत्पीड़न हो रहा है।
पौड़ी की पार्किंगों, पौड़ी की सड़कों और पौड़ी की सड़कों पर जो वाहन खड़े होते हैं उनके संबंध में एक ज्ञापन दिया है। बीते रात सुनाई दिया है कि लोगों ने अपने घरों के पास जो वाहन खड़े करे हैं, जबकि उनके घर के पास सड़क काफ़ी चौड़ी है, लेकिन पुलिस प्रशासन द्वारा उनकी गाड़ियों पर पंच लगाए गए हैं, उनकी गाड़ियों का चालान किया गया है। एक तो पौड़ी में पार्किंग की व्यवस्था नहीं है, ऊपर से यदि कोई व्यक्ति अपने घर के किसी अपने घर के किसी मेंबर को अस्पताल या उसकी किसी निजी परेशानी के चलते कहीं ले जा रहा है, उसने अपने घर के सामने वाहन खड़ा किया है, तो ऐसी स्थिति में जब उसका चालान होगा तो कहीं ना कहीं उसको भारी समस्याओं का सामना करना।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। बढ़ते अगली खबर की ओर। हल्द्वानी में बकायेदारी की वसूली में तहसील प्रशासन तेजी से काम कर रहा है। केवल एक महीने में ही बकाया वसूली में तहसील प्रशासन बारह करोड़ उनहत्तर लाख में से तीन करोड़ अड़तालीस लाख वसूल चुका है, जो कि कुल रकम का केवल सत्ताईस फीसदी है। हल्द्वानी शहर में कई ऐसे बड़े कारोबारी हैं जिन पर सरकार विभाग का लाखों करोड़ों रुपए बकाया है, जिन पर अब तहसील प्रशासन बेहद सख्त हो गया है। ऐसे सभी बकायेदारों की लिस्ट चस्पा कर दी गई है और इन सभी लोगों की आर सी कटवा का नोटिस भी जारी कर दिया गया है।
जो हमारी तहसील को अभी तक बारह करोड़ अड़तालीस लाख रुपए की वसूली के मांग पत्र प्राप्त हुए हैं, जिसमें से तीन करोड़ सत्तर लाख रुपए की वसूली अभी तक हम कर चुके हैं। इस समय हम लोग लगभग तीस परसेंट का मानक पा चुके हैं, जबकि हमें दस परसेंट वसूली इस महीने तक जो हमारा लक्ष्य था वो करना था, तो वसूली ठीक चल रही है। इसके अतिरिक्त जो बड़े बकायेदार हैं उनके खिलाफ हम लोग अब चल अचल संपत्ति का ब्यौरा उनका इकट्ठा कर रहे हैं और इसके बाद उनकी कुर्की और नीलामी की कार्रवाई की जाएगी।
सुंदरपुर गांव के एम के विद्यापीठ में उत्तराखंड टारगेट बॉल एसोसिएशन द्वारा चयन शिविर आयोजित किया गया। इसमें राज्य की टीम के लिए अठारह खिलाड़ियों का चयन किया गया। चुने गए खिलाड़ी एक जून से होने वाले दस दिवसीय प्रशिक्षण शिविर में भाग लेंगे। टारगेट बॉलीवुड के रेफरी उपेंद्र मंडल और दीपक पांडे ने बताया कि शिविर में चालीस खिलाड़ियों ने भाग लिया है। प्रशिक्षण शिविर में राज्य के बारह सदस्यीय सीनियर पुरुष टीम का चयन हुआ है। टीम बारह जून से अलवर राजस्थान में होने वाले ग्यारहवीं नेशनल प्रतियोगिता में भाग लेंगे।
हरिद्वार क्षेत्र के सिडकुल स्थित के के जी इंडस्ट्रीज में भीषण आग लग गई है। सारा सामान जलकर राख हो गया। इस फैक्ट्री में थर्माकोल की प्लेट्स और अन्य आइटम बनाए जाते थे। फायर ब्रिगेड की लगभग आठ गाड़ियां आग बुझाने के लिए पहुंची, लेकिन अब तक आग पर काबू नहीं पाया गया है। आग को बुझाने के लिए हरिद्वार, भेल, सिडकुल, रुड़की, ऋषिकेश अन्य क्षेत्रों से दमकल की गाड़ियां बुलानी पड़ी। मौके पर पहुंचे एस एस पी सिटी स्वतंत्र कुमार ने बताया कि यहां पर पैकेजिंग का कार्य होता है और थर्माकोल के सेंसिटिव आइटम बनाए जाते थे।
एक के के जी आई फैक्ट्री है जिसमें पैकिंग का काम होता है। यहाँ पे थर्माकोल वगैरह है, तो यहाँ पे आग लग गई थी। इस समय हमारी आठ फायर ब्रिगेड की गाड़ियां लगी हुई हैं। एक और गाड़ी मंगा ली गई रुड़की ऋषिकेश और अन्य क्षेत्र से गाड़ियां मंगा ली गई हैं और बाकी जो फैक्ट्रीज हैं उनसे भी सहयोग लिया जा रहा है। आग को काबू पाने की कोशिश की जा रही है और पहली प्रायोरिटी है कि इसके आसपास और भी इंडस्ट्रीज हैं वहां पे आग न फैले, इसलिए चारों तरफ से हमारी फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आग बुझाने की कोशिश कर रही हैं। हमारे जो फायर ब्रिगेड के कर्मचारी हैं और हमारी लोकल पुलिस है, तो ये सभी लोग एक साथ लग के इसमें कार्य कर रहे हैं।
पौड़ी जिले के सतपुली तहसील में लवाट गांव में तेज अंधड़ ने एक मकान को क्षति पहुंचाई है। राम सिंह ने बताया कि पेड़ के टूटकर गिरने से बड़ी संख्या में घटना होने की अनहोनी बच गई, जहां पर उन्होंने प्रशासन से मकान को नुकसान पहुंचने पर मुआवजे की गुहार लगाई है। जहां पर राजस्व उप निरीक्षक स्वाति नेगी घटनास्थल का मुआयना करने पहुंची। जिलाधिकारी ने भी मामले को संज्ञान में लिया। प्रभावित परिवार को जल्द मुआवजा दिलाने का भरोसा दिलाया गया।
के अंधड़ या इस कारण से जो ये दुर्घटना या घटना घटित हुई है तो नियमानुसार एस डी आर एफ में जो भी धनराशि अनुमन्य होगी उसके लिए आवश्यक निर्देश भी दिए गए हैं और जल्दी से जल्दी उसे वितरित भी किया जाएगा। तेजी से मुआवजे के लिए जो भी हमारे कोई टाइमलाइन दी जाती है उसी में हमें डिस्पोज ऑफ करने होते हैं ऐसे केसेस, तो अकॉर्डिंगली उसे एड्रेस भी किया जाएगा और जल्दी से जल्दी मुआवजा।
पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर देश भर में उन्हें याद किया जा रहा है। कांग्रेस भवन में पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया। इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को एक आत्मघाती बम धमाके में राजीव गांधी की हत्या कर दी गई थी। महानगर अध्यक्ष जसविंदर सिंह गोगी ने कहा कि राजीव गांधी की छवि हमेशा से ही साफ सुथरी और बेदाग रही है।
देखिए, आज राजीव जी की पुण्यतिथि है और महानगर कांग्रेस कमेटी और सब जितने हमारे वरिष्ठ कांग्रेस जन हैं और सभी साथियों ने आज हम लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं और आज उन्हें हमने श्रद्धांजलि दी है, क्योंकि राजीव गांधी जी ऐसी शख्सियत हैं, शख्सियत थे जिन्होंने I T में क्रांति लाए, जो पंचायतों को जिन्होंने मजबूत करने का काम किया, युवाओं को ख्याल दिया, जो वो युवाओं को अठारह साल की उम्र में मत का राइट दिया राजीव जी ने दिया। तो आज हम सभी लोगों ने संकल्प लिया है कि हम उनके दिखाए गए कदमों पर चलने का प्रयास करेंगे और राजीव जी हमेशा हमारे कांग्रेस के सभी साथियों के दिलों में हमेशा जीवित रहेंगे और हमारा प्रयास रहेगा जो उनके दिखाए हुए कदम है उसमें।
उत्तराखण्ड में मदरसों की मैपिंग न करने के लिए राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने सभी जिला अधिकारियों को समन जारी कर दिल्ली तलब किया है, जहां पर छह जिलों के जिला अधिकारियों को सात जून और अन्य को दस जून को आयोग में पेश होना होगा। बिना किसी वैध वजह से यहां आयोग में पेश न होने पर संबंधित के खिलाफ सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। बाल अधिकार संरक्षण आयोग उत्तराखण्ड के अध्यक्ष डॉक्टर गीता खन्ना ने बताया कि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण अध्यक्ष प्रियंका कानूनगो ने पिछले दिनों देहरादून के कुछ मदरसों का औचक निरीक्षण किया था। निरीक्षण में उन्होंने पाया कि बिहार और उत्तर प्रदेश से बच्चों को यहां लाकर मदरसों में पढ़ाया जा रहा है।
देखिए, हमारे को ये समय समय पर ज्ञान में आता रहता है कि कुछ मदरसे रजिस्टर्ड हैं और कुछ बिना रजिस्ट्रेशन के, बिना उसके संचालित हैं। लेकिन विभाग से यही रिपोर्ट मिलती रहती थी कि नहीं, हमने सबका रजिस्ट्रेशन कर दिया है। और इस मैपिंग के लिए कई बार लिखा भी गया और अब राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने निरीक्षण करा अपनी विजिट के दौरान, तीन मदरसों में गए और तीनों अनरजिस्टर्ड थे और वो देहरादून शहर के बीच में था। तो फिर इस पे वो काफ़ी नाराज़गी उनको उन्होंने अपनी जाहिर करी, जो कि बहुत ऑब्वियस था। और उन्होंने कहा कि मुझे ये मैपिंग रिपोर्ट चाहिए और अगर इसमें कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, उनका कहना था कि साहब इसमें हमें डी एम की मदद चाहिए एंड थिंग्स लाइक that. तो उन्होंने कहा कि ठीक है, आप करवा लीजिए, अगर आप नहीं करा पाएंगे तो फिर मैं इसके लिए समन जारी करूँगा। और।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।